इस वीडियो में हम सीखेंगे sanyoji electron या संयोजकता इलेक्ट्रॉन यानी कि valence electron जिसे इंग्लिश में कहते हैं वो क्या होता है और इसे कैसे निकालते हैं, इसके निकालने का ट्रिक क्या होता है। तो सबसे पहले हम इसकी परिभाषा की बात कर लेते हैं कि क्या होता है। किसी परमाणु के किसी परमाणु के बाह्यतम कोश में उपस्थित किसी परमाणु के बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन sanyoji electron कहलाते हैं, sanyoji electron कहलाते हैं। किसी बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन sanyoji electron कहलाते हैं। अब इसके एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं। जैसे हमारे पास एग्जाम्पल है सोडियम, जिसका परमाणु संख्या होता है ग्यारह। इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखेंगे पहले। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है one S two, two S two, two P six, three S one. अब इसमें बाह्यतम कोश में कौन है, सबसे बड़ा वाला देखते हैं तो तीन है, तीन में थ्री एस वन है, तो इसका बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, valence electron क्या हो जाएगा, वन। इसका valence electron वन हो जाएगा। नेक्स्ट एग्जांपल ले लेते हैं फास्फोरस, इसका परमाणु संख्या होता है पंद्रह। अब इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखेंगे तो one S two, two S two, two P six, three S two, three P three. अब इसमें valence electron कितना हो जाएगा, valence electron हो जाएगा हमारे पास तीन दो पाँच हो जाएगा। बाह्यतम कोश में कौन है, तीन और दो है, तो तीन दो पाँच valence electron में हो जाएगा। अब इसका एक ट्रिक लिख लेते हैं स्टार पॉइंट लगा करके कि समूह या वर्ग संख्या में, समूह या वर्ग संख्या में आखिरी अंक sanyoji electron को निरूपित करता है। समूह या वर्ग संख्या में आखिरी अंक sanyoji electron को निरूपित करता है, इलेक्ट्रॉन को निरूपित करता है। और ये जो है हम एसपी ब्लॉक के लिए देखेंगे, लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन यानी कि अपवाद होता है हीलियम। हीलियम को छोड़ करके जैसे एग्जांपल ले लेते हैं, यहाँ पे पहले लिख लेते हैं एलिमेंट, एक तो एक साइड एलिमेंट लिख लेते हैं और एक साइड valence electron लिख लेंगे, valence electron. अब यहाँ पर हम फर्स्ट एग्जांपल ले लेते हैं, फर्स्ट एग्जांपल लेड ले लेते हैं पीबी। अब ये कौन से ग्रुप का है, चौदहवें ग्रुप का है। तो हमने लिखा था कि लास्ट वाला अंक होता है, तो यहाँ पे चौदहवें ग्रुप का तो चार हो जाएगा इसका, क्योंकि वर्ग का आखिरी अंक जो होता है उसी को valence electron मान लेते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल ले लेते हैं क्लोरीन। क्लोरीन जो है सत्रहवें ग्रुप का है, तो इसमें valence electron क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। नेक्स्ट एग्जांपल ले लेते हैं radon R N. Next example है रेडॉन आर एन. यहाँ पे ये अठारहवें ग्रुप का तत्व है तो आठ हो जाएगा। और आर्सेनिक ले लेते हैं नेक्स्ट एग्जांपल, तो आर्सेनिक पंद्रहवें ग्रुप का तत्व है तो इसका valence electron पाँच हो जाएगा।